अलो दोस्तों इस वीडियो में आपको एक जनकरी देने वालों और जब आपका मोबाइल कपी टाइम से बंद पड़ा रहता है और आपको उसे वापस से चलू करने की कोशिस करते हो तो चलू नहीं होता है तो उसका मेन रीजन क्या होता है जब आप उसको पड़ा रखते हो तो इस बेटरी में देरे दिशार्ज होने लगते है यह बेटरी और एक टाइम पर आकर बिल्कूल हो जाती है पिर जब आप इसे चार्जिंग पर कर दोगे तो भी यह चार्जिंग नहीं लेती है जैसे अभी आप मल्टिमेटर में आप देख पा होगे इसमें विल्कुल बोल्टेज नहीं होगा और चार्जिंग लगाने पर कुछ भी M.P.R. भी कंजूम नहीं कर रहा है तो मैं यहाँ पर मल्टिमेटर का ओन कर लिया मैंने आप मल्टिमेटर देख पा होगे और मल्टिमेटर का दोनों वायर में इस पर टच कर देता हूं तो यहाँ पर 3.9 वोल्टेज आ रहा है अगर ये भी नहीं आता है तो आपको क्या करना है चार्जिंग जो आप करते हो जार्जिंग का मैं आपको लिखा तरता है अगर पूरी तरीके से बंद हो जाए तो पी वह आपको ऊण कर सकते हो तो ओहन करने के लिए कुछ ऐसा मेरे पास सिस्टम है आपको ये चार्जिंग सोगिट में डाल देना है और ये की ये जो मेन पिन होती है फोन में लगाने के लिए उसको निकाल कर ये बनाए गया है और इसको तो मैं इस पर लगा दे दूँ और ये दोनो वायर बेटरी के ब्लस पॉइंट पर रेट वाला और माइनस पॉइंट पर lead वाला लगा देना है लगद दूसरा गलल का जो भी वायर हो वह बेटरी के माइनस पॉइंट पर लगादे ना है कुछ ये 15 20 सेकेंड आपको रखना है और अटा लेना है बेटरी वा एक लिए और फिर वहां पर वोल्टेज चेक करना है जैसा मैं आपको दिखा सकता है अब यह पास एक्स्ट्रा बेटरी नहीं आई है तो मैं आपको नहीं दिखा सकता है बाटरी के दो प्लस-माइनस अलग लग होते हैं वह आपको मट्री मीटर से चेक कर लेना है तो ड़कर पावर आ रहा होगा उससे प्लस माइनस का अंदाजया लग जाता है तो आप इस परकास से बेटरी अगर पूरी तरीका से बंद हो जाए तो उसको भी आपस से ओन कर सकते हो मिलते हैं एकली वीडियो में चेहिंद बंद मात्रम